अपनी गाड़ी में करने वाला हूँ गाड़ी के जो टायर होता है उसमें थोड़ी सी मोडिफिकेशन और आप भी अपनी गाड़ी में इसे कर सकते हो बहुती आसानी से तो दोस्तो सबसे पहले टायर और रिम को क्लीन करना है तो उसके लिए मैंने कप्ड़े दोने का ब्रूस लिया है और पानी में थोड़ा सा सर्फ एक्सल डाला है पहले मैं इसको अच्छे से मिला लूँगा सर्फ को पानी में और उसके बाद फिर टायर को क्लीन करूँगा तो पहले थोड़ा सा इसको घोल लेता हूँ अच्छे से सर्फ घोलने के बाद इसको टायर और रिम पे दोनों पे अपलाई करना है और अपलाई करने के बाद इसको ब्रस से अच्छे से रगड़ना है बहुत ज़ादा क्योंकि इस पे डस्ट और ग्रीस ओईल वगएरा जम जाता है जिस पे हमारा पेंट काम नहीं करेगा तो इसे हमें बहुत अच्छे से रगड़ना है बुरस से तो सबसे पहले मैं इसको रगड़ लेता हूँ जल्दी से पानी से धोने के बाद टायर और रिम को एक सूके कपड़े से साफ करना है ताकि हमारा टायर जल्दी से जल्दी सूक जाए और हमारा टायर पूरी तरीके से सूक गया है और मैंने ये वाइट टेप लिए जो के आपको किसी भी मेडिकल स्टोर से 30 रुपे में मिल जाएगी तो इस टेप को मैं जो टायर पे लेटर्स लिके होते हैं उसके उपर अपलाई करूँगा तो सबसे पहले टेपिंग कर लेता हूँ टेपिंग करने के बाद एक रेजर ब्लेड से इसकी पूरी कटिंग करनी है जितने भी लेटर्स हैं तो जो पहले 3 लेटर्स मैंने कट कर दिये हैं तो मैं उसकी वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर पाया हूँ तो आप आगे देख सकते हो मैं कैसे कट कर रहा हूँ तो जल्दी से कटिंग कर लेते हैं सारे लेटर्स की तो जूँ और दोस्तो एक साइट की तो कटिंग पूरी हो चुकी है कट करने के बाद कुछ ऐसा लग रहा है और अब मैं दूसरी साइट की भी कटिंग कर लेता हूँ जल्दी से और दोस्तो टेप कटिंग का काम तो कंप्लीट हो चुका है और अब मैं कुछ paper news के मदद से इस पूरे टायर को cover करने जा रहा हूँ तो सबसे पहले इस टायर को cover कर लेते हैं और दोस्तो paper news को tape की मदद से कुछ इस तरीके से लगा लेना है क्योंकि जब हम spray paint करते हैं तो हमारा जो paint होता है वो थोड़ा दूर तक spray करता है तो उस पे car की body पर लगने का भी chances है तो इसलिए थोड़ा दूर तक paper news से cover कर देना है कार की body को ताकि हमारा paint कार की body पर ना लगए paint करने से पहले bottle को थोड़ा shake करना है उसके बाद paint करना है और दोस्तों first coat लगे को हमारे 15 minute हो चुकी है अब मैं इस पर second coat करने जा रहा हूँ और दोस्तों मेरा सारा काम complete हो चुका है और अब मैं इसको एक गंटा सूकने के लिए छोड़ देता हूँ और दोस्तों अब साम हो चुकी है लगबग 3 गंटे हो चुके हैं paint को और अब मैं जो इस पर paper news और taping वगरा की हुई है वो मैं उतार लेता हूँ जल्दी से और दोस्तों इसके लावा आप कार में कोई और modification देखना चाते हैं तो आप मुझे comment करके बता सकते हैं मैं उस पर भी वीडियो बना दूँगा और ये वाली modification आपको कैसे लगी तो मुझे comment करके बताना जरूर तो दोस्तों ये था एक टायर modification करने का एक आसान सा तरीका आज की वीडियो में फिलाल इतना ही अगली वीडियो आने तक के लिए बाई दोस्तों